दादी नानी की बेस्ट kitchen tips. सबसे पहले खीरे का जूस त्वचा के लिए बहुत ही अच्छा उपाय है। इससे ठंडक होता है, शरीर की गर्मी को कम करता है और त्वचा को ठंडा करता है। नेक्स्ट है, चंदन पाउडर को त्वचा पर लगाने से दाग धब्बे दूर हो जाते हैं, साथ ही त्वचा पर निखार आता है। नेक्स्ट है, धीरे धीरे खाना खाया करें, इससे पेट की बीमारियां और पेट की गैस खत्म होती है। नेक्स्ट है, ड्राई फ्रूट्स वाला दूध पीने से शरीर की कमजोरियां दूर होती है और शरीर को ताकत मिलती है। नेक्स्ट है, अगर सोते समय आपके आँखों में आंसू आते हैं तो दिमाग और आँखों की कमजोरी हो सकती है। नेक्स्ट है, दही में गुलाब का अर्क मिलाकर चेहरे पर लगाने से चेहरे की झुर्रियाँ कम हो जाती है। नेक्स्ट है, अगर आप रात को सोते समय एक गिलास पानी एक लौंग खाकर सोते हैं तो आपको कब्ज, तेज़ाब और पेट दर्द जैसी परेशानी नहीं होगी। नेक्स्ट है, खाने में ज़्यादा घी का इस्तेमाल करने से गले में इन्फेक्शन हो सकता है। नेक्स्ट है, जामुन के बीज को पीसकर इसका सेवन करने से शुगर जैसी बीमारी खत्म हो जाती है। नेक्स्ट है, यदि आपको अचानक से ठंड लगने का एहसास हो रहा है तो हल्का गुनगुना पानी पी ले, इससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। नेक्स्ट है, खड़े होकर पानी नहीं पीना चाहिए, पानी हमेशा बैठकर और गुट गुट करके ही पीना चाहिए। नेक्स्ट है, अगर आपको कब्ज की समस्या है तो रोज़ाना पपीता ज़रूर खाएं, पपीता खाने से कब्ज की समस्या खत्म हो जाती है। नेक्स्ट है, रात के समय दांत साफ करके और एक गिलास पानी पीकर सोए। नेक्स्ट है, अगर रोज़ाना गुड़ का एक छोटा सा पीस अदरक के साथ खाया करें तो जोड़ों में मजबूती आएगी और दर्द दूर होगा। नेक्स्ट है, अगर आपको लो ब्लड प्रेशर की समस्या है तो लहसुन का सेवन करने से बचे, यह रक्तचाप को बढ़ा देता है। नेक्स्ट है, अपने बड़े बुजुर्गों के साथ भोजन करने से आंतरिक खुशी मिलती है। नेक्स्ट है, शाम को मूंगफली खाने से खांसी की बीमारी हो सक हो जाती है। नेक्स्ट है, अपने दांतों को हमेशा ठीक रखना है तो हर खाने के बाद कुल्ली करना ज़रूरी है और सुबह शाम ब्रश किया करें। नेक्स्ट है, अजवाइन का पानी पीने से शरीर की चर्बी कम होती है और आपके पाचन शक्ति मजबूत होते हैं। इस तरह से दादी और नानी के बताए हुए कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स है। धन्यवाद।